स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के साथ में। जो यार ये वीडियो होने वाली है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होने वाले हैं आपके business management जो आपकी यूनिट है उसके ऊपर, ठीक है। तो इसके ऊपर मैंने लगभग ये वाले क्वेश्चंस हैं आपके हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं कि मैनेजमेंट हिस्ट्री जो टाइप के थोड़े क्वेश्चंस हैं, बीस क्वेश्चन इसमें मैं आपको करा दूँगा। करीब पचास क्वेश्चंस की सीरीज दो वीडियो में डिस्कशन कर लेंगे हम, ठीक है। और आपका अगर रिस्पांस अच्छा रहा वीडियो पे तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस वगैरह की वीडियो सीरीज़ डाल दूँगा मैं आगे। इसके भी काफ़ी सारे क्वेश्चन डाल दूँगा, फिफ्टी क्वेश्चंस तो Mcqs आपके business management के डाल दूँगा और बीस तीस क्वेश्चन, तीस चालीस क्वेश्चन या फिर पचास क्वेश्चंस आपके फाइनेंशियल मैनेजमेंट या फिर मैनेजमेंट अकाउंटिंग के भी डाल दूँगा अगर आपका रिस्पांस ठीक रहता है तो, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, who defined management as the art of knowing exactly what you want man to do and then see that they do it in the best and the cheapest way. ये किसने बोला था, ठीक है। देखिए अलग-अलग वो क्या नाम है राइटर्स ने अलग-अलग थ्योरी गिवन करी है, तो आपने ध्यान रखना है कि जो टेलर के थे, टेलर के आपके टेलर ने टेलर के आप टेलर ने दिए थे साइंटिफिक प्रिंसिपल्स दिए थे टेलर ने, एफ डब्ल्यू टेलर ने, आपको पता होगा। हेनरी फेयोल ने फोर्टीन प्रिंसिपल्स दिए थे, वो भी थ्योरी आपको पता होगी। मारी पैरकर फॉलेट ने, ये मैंने ज़्यादा देखा नहीं है, लिकट का भी है। तो दो ऑप्शन तो इसमें से पहले हटा लीजिए कि जो ये बोला गया है कि आर्ट ऑफ नोइंग एग्जैक्टली, मतलब कि आर्ट ऐसी कि एग्जैक्टली जिसमें हमें ये मैन को पता हो कि उसे क्या करना है, ठीक है, बेस्ट और चीपेस्ट वे में, ये बोला गया है एफ डब्ल्यू टेलर ने, ठीक है। तो फर्स्ट का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका बी वाला। ये जो लाइन बोली गई है आपने ध्यान रखना है, ये बोली गई थी एफ डब्ल्यू टेलर के दौरान। ये आर्ट मतलब कि एग्जैक्टली मतलब कि मैन को मैन से क्या करवाना है आपने, ठीक है, बेस्ट और चीपेस्ट वे में, ये बोला गया था हेनरी फेल, ओ क्या हेनरी फेल बोल रहा हूँ, सॉरी, एफ डब्ल्यू टेलर ने बोला था ये, ठीक है, अपनी मैनेजमेंट थ्योरी में बोला था उन्होंने, ये ध्यान रखना है आपने, ठीक है। सेकंड है the management tool undertaken to find out the one best way of doing the thing is termed as, ठीक है, कि मैनेजमेंट टूल के अंतर्गत हमें ये फाइंड करना है, वन बेस्ट वे फाइंड करना है जो थिंग्स को डू करने का, मतलब थिंग को करने का, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, ठीक है। नॉर्मल सी बात है कि जॉब इवैल्यूएशन तो नहीं बोलते, जॉब इवैल्यूएशन आपने क्या कहते हैं मैनेजमेंट अकाउंटिंग में भी थोड़े से टर्म्स में आ जाएगा या फिर किसी और चीज़ में आ जाता है वो, ठीक है। जॉब एनरिचमेंट में भी नहीं होगा, मेरिट रेटिंग भी कोई वर्ड यही नहीं आएगा कि मैनेजमेंट ऐसा कौन सा मैनेजमेंट टूल है जिसके अंडरटेकन में बेस्ट वे से हम काम कर सकते हैं किसी भी चीज़ का, ठीक है, तो उसको बोला जाता है जॉब एनालिसिस, ठीक है। मैनेजमेंट, मैनेजमेंट टूल है जॉब एनालिसिस, आपके थर्ड चैप्टर या फोर्थ चैप्टर के अं-, अं-, अंदर आता है ये, तो आपने business management अगर आप पढ़ेंगे तो उस वाले चैप्टर में से आप पढ़ लीजिएगा जॉब एनालिसिस, ठीक है। तो जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड वाले का वो हो जाएगा आपका ए वाला आंसर, ठीक है, जिसे जॉब एनालिसिस।
है, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन पूछा गया है which school of thought had been developed on the idea that there is no single best method to find solution to managerial problems, ठीक है। किस स्कूल ऑफ थॉट में ये बताया, डेवलप करा गया था ये आइडिया कि नो सिंगल बेस्ट मेथड है find solution of managerial problems, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर आपने बताना है कि वो कौन सी अप्रोच थी, सिस्टम अप्रोच थी, एम्पेरिकल अप्रोच थी, कंटिजेंसी अप्रोच थी या फिर ऑपरेशनल अप्रोच थी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा कंटिजेंसी अप्रोच हो जाएगा, ठीक है। यार देखिए काफ़ी कम, मतलब कि मैनेजमेंट लगता काफ़ी ईजी है, बट अगर आपने उसकी थ्योरी नहीं पढ़ी है ना तो आप आंसर नहीं दे पाएंगे, कंफर्म है इस चीज़ का। जो मैं आपको ये अभी क्वेश्चंस करा रहा हूँ इसमें से आपको सारे ऐसे लग रहे होंगे कि क्या नाम है यार सर ने ये वाले क्वेश्चंस कहाँ से डाल दिए, बट अगर आप थ्योरी पढ़ेंगे और क्या नाम है थ्योरी में काफ़ी सारी चीज़ें नहीं आती, इसके जितने मैनेजमेंट का लगभग लगभग आप ये मान के चलिए एमसीक्यूज़ कर लीजिएगा जितने कर सकते हैं, क्योंकि एमसीक्यूज़ से आपको आइडिया हो जाएगा कि किस चीज़ का क्या आंसर है, वरना क्योंकि थ्योरीज है ना, क्योंकि थ्योरीज नेट पे पूरी अवेलेबल नहीं है और आप पढ़ने बैठेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा उसे। तो क्या नाम है एमसीक्यूज़ ज़्यादा फॉलो कर लेना, बाद बाकी का जो कुछ थोड़ी बहुत चीज़ें होंगी वो मैं आपको बता दूंगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड वाले का आपका वो हो जाएगा कंटिजेंसी अप्रोच होता है, ठीक है, जो इसका आंसर है। फोर्थ वाले, फोर्थ क्वेश्चन का आपको पूछा गया Koontz and O'Donnell are advocates of which approach to the management, किस अप्रोच के वो एडवोकेट्स थे, सिस्टम अप्रोच के थे, एम्पेरिकल अप्रोच के थे, कंटिजेंसी अप्रोच के थे या ऑपरेशनल अप्रोच के थे, ठीक है। तो आपने ध्यान रखना है जो कून्स और ओडोनल थे ये एडवोकेट थे ऑपरेशनल अप्रोच के, ठीक है। यहाँ पे मैं अप्रोचेज वगैरह डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी वरना, क्योंकि दस पंद्रह बीस क्वेश्चन करने में ही हमें यहाँ इसमें काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो ध्यान रखना है ऑपरेशनल अप्रोच के वो क्या थे, एडवोकेट थे, क्योंकि मैं काफ़ी ज़्यादा इसमें जो क्वेश्चन आ रखे हैं वो डीपली भी पूछे गए हैं, बट ये कि आ तो कुछ भी सकता है यार, तो इस इस तरीके से। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन है, according to which approach management is a logical process and it can be express in the terms of mathematical symbols and relationship. तो किस अप्रोच में देखा जाए तो मैथमेटिकल सिंबल्स और रिलेशनशिप्स शो करे जाते हैं, एम्पेरिकल में, मैनेजमेंट साइंस अप्रोच में, कंटिजेंसी अप्रोच में या ऑपरेशनल अप्रोच में, ठीक है। तो जो पांचवे का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मैनेजमेंट साइंस अप्रोच, नॉर्मल सी बात है, उसी में मैथमेटिकल टूल्स, क्योंकि साइंस एक सिस्टमेटाइज बॉडी ऑफ नॉलेज होता है जिसमें एक्सपेरिमेंट्स भी दिए रहते हैं, आपके ऑब्जर्वेशन पे भी बेस्ड होती है, ऐसे फैक्ट्स फिगर्स होते हैं जो कि यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल होते हैं, तो उसी में मैनेजमेंट साइंस अप्रोच में ही मैथमेटिकल सिंबल्स और रिलेशनशिप एक्सप्रेस किए जाते हैं, ठीक है, लॉजिकल प्रोसेस के दौरान। तो फिफ्थ वाले का आंसर जो करेक्ट हो जाएगा आपका, फिफ्थ वाले का बी हो जाएगा आंसर आपका मैनेजमेंट साइंस अप्रोच, ओके। इसके बाद सिक्स्थ वाला क्वेश्चन जो है, which of the following study helps to determine a fair day's work at rest period to completed, ठीक है। ये आपने बताना है कि इनमें से कौन सा फेयर डेज वर्क में रेस्ट पीरियड में कंप्लीट करा जाता है, ठीक है। वर्क स्टडी करी जाती है और टाइम स्टडी करी जाती है, मोशन स्टडी करी जाती है, ये सारी की सारी चीज़ें करी जाती है, ठीक है। तो सिक्स्थ वाले का आपका आंसर बताना है। तो ये क्वेश्चन ध्यान से पड़ेगा which of the following study helps to determine a fair day's work ठीक है, कितना फेयर डे वर्क हुआ है and rest period to complete और कितना बचा हुआ है कित, का, वो जो बचा हुआ काम है उसको कितने दिन लगेंगे कंप्लीट करने के लिए। तो जो ये स्टडी करी जाती है यार नॉर्मल सी बात है, देखो मोशन स्टडी नहीं होता, मोशन स्टडी इस वाले उसके अंदर नहीं आता। टाइम स्टडी, आप टाइम को सोचेंगे तो टाइम स्टडी इसमें देखिए वर्क से रिलेटेड बोला गया है, तो वर्क से रिलेटेड आप नॉर्मल सी बात है वर्क ही वर्क को ही तो स्टडी करेंगे कि कितना वर्क हो चुका है और कितना वर्क अभी बाकी है, ठीक है। तो आपने ध्यान रखना है, इसमें काफ़ी बच्चे गलत कर देते हैं, टाइम स्टडी कर देते हैं, बट टाइम स्टडी नहीं होता है, ठीक है। इस मतलब कि वर्क स्टडी के अकॉर्डिंग हम ये डिटरमाइन करते हैं कि कितने फेयर डेज वर्क हो चुका है हमारा और कितना जो वर्क बचा है वो कितने दिनों में कंप्लीट हो जाएगा। तो ये सारा का सारा कंप्लीट स्टडी करते हैं वर्क स्टडी में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद सातवां क्वेश्चन आता है which of the following study is aim to determine and eliminate unnecessary and wasteful movements, ठीक है। कौन सी स्टडी में हम ये एम करते हैं और ये डिटरमाइन करते हैं और जिसमें हम एलिमिनेट कर देते हैं अननेसेसरी और वेस्टफुल मूवमेंट्स, वर्क स्टडी में, टाइम स्टडी में, मोशन स्टडी में या फिर सब में, ठीक है। तो सातवें का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपने बताना है किस स्टडी, देखिए वर्क स्टडी में तो वर्क स्टडी करते हैं हम, आपने ये समझ में आ गया होगा। इस वाले इसमें पूछा हुआ गया है कि कौन सी इसमें से ये एम रखते हैं डिटरमाइन एलिमिनेट करते हैं अननेसेसरी वेस्टफुल मूवमेंट्स, ठीक है। अननेसेसरी वेस्टफुल मूवमेंट्स किसमें होगा, मोशन स्टडी में आता है वो, ठीक है। कि मोशन, आपने कोई काम, आपने ये बॉक्स उठाकर वहाँ से यहाँ तक में कितनी देर में रखा, ठीक है, कि आपको सामान लेने वहाँ से मतलब कि फैक्ट्री की दूसरी साइड से यहाँ लेके जाना पड़ रहा है, तो ये सारी चीज़ें मोशन में स्टडी होती है, मोशन स्टडी में पढ़ते हैं कि ताकि अननेसेसरी जो वेस्टफुल मूवमेंट्स है वो ना हो, कि वर्कर को क्या नाम है फालतू की एक्टिविटीज़ ना करनी पड़े, उसको वो सामान एक प्रॉपर जगह पे मिल जाए जहाँ से वो उठाकर वहाँ पे काम करने पे ले जा ले। ये नहीं कि पहले उसे सामान लेना लेकर आना पड़ रहा है दूसरी जगह से, फिर वो आ रहा है फिर काम कर रहा है, तो बहुत सारी वेस्टफुल एक्टिविटीज़ हो रही हैं, ठीक है। इस चक्कर में तो ये सारी की सारी स्टडी एलिमिनेट कहाँ करते हैं, अननेसेसरी और वेस्टफुल मूवमेंट हम मोशन स्टडी में करते हैं, आपने ध्यान रखना, ठीक है ये। इसके बाद who authored the famous book general and industrial management, ये किसने लिखी थी? हेनरी फेयोल ने लिखी थी, एफ डब्ल्यू टेलर ने लिखी थी, हेनरी गैंट ने लिखी थी या पीटर ड्रकर ने लिखी थी? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आठवें वाले का आपने बताना है कि ये बुक किसने लिखी थी। अच्छा राइटर है वो, ठीक है। नॉर्मल सी बात है, आपने दो तो आपके दिमाग में आते होंगे, फेमस राइटर है, मैं पहले ही हिंट दे देता हूँ आपको। तो दो तो पहले से क्रॉस हो गए, सी वाला आपका क्रॉस हो गया और डी वाला आपका ऑप्शन से बाहर हो गया, ठीक है, सी वाला भी बाहर हो गया और डी वाला भी बाहर हो गया। तो नॉर्मल से बचे कि इन दोनों में से किसने लिखे होंगे। देखो टेलर ने जो लिखे थे ना, टेलर ने लिखे थे साइंटिफिक प्रिंसिपल तो लिखे थे उसने, ठीक है। तो नॉर्मल सी बात है, इस वाले का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए, हेनरी फेयोल ने लिखी थी जनरल एंड इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट, ठीक है, बुक जो आपकी लिखी थी। इसके बाद नाइन्थ आ जाता है, Authority and responsibility are dash to each other, supplementary, complementary, contradictory या फिर इनकंसिस्टेंट, ठीक है। अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी एक दूसरे में क्या होते हैं ये बताना है आपने, ठीक है। तो याद रखिएगा अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका प्रिंसिपल है, ठीक है, हेनरी फेयोल ने दिया था। तो ये, ये आपका जो होता है ये सप्लीमेंट्री नहीं होता, ठीक है, ये कॉन्ट्राडिक्टरी भी नहीं होता और इनकंसिस्टेंट तो कहीं से ऑप्शन में नहीं है, ये कॉम्प्लीमेंट्री होता है एक दूसरे की। अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी बराबर है कि अथॉरिटी क्या नाम है, आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करेंगे तो कोई आपकी अथॉरिटी होगी, मतलब अथॉरिटी का मतलब पावर होता है जो ऑर्डर देता है, और रिस्पॉन्सिबिलिटी वो वर्कर होते हैं जो काम को पूरा करते हैं, मतलब जिम्मेदारी को पूरा करते हैं। तो ये एक दूसरे के लिए कॉम्प्लीमेंट्री है कि अथॉरिटी होगी। अब नॉर्मल सी बात है कि मालिक सारा काम करने बैठ जाएगा तो ऐसा तो होगा नहीं, तो नॉर्मल सी बात है मालिक के अंदर कुछ वर्कर भी होंगे, तो ये दोनों एक दूसरे के लिए कॉम्प्लीमेंट्री कि मालिक होगा तो नौकर भी होगा एक तरह से देखा जाए, ठीक है। तो ये अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, एक दूसरे के लिए कॉम्प्लीमेंट्री है ईच अदर, ठीक है। तो नाइन्थ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, आपने ध्यान रखना है। इसके बाद टेंथ क्वेश्चन आ गया, who develop the concept of management by objectives. किसने कॉन्सेप्ट डेवलप करा था मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव्स के थ्रू? मैस्लो ने करा था, हर्ज़बर्ग साइमन ने करा था, हर्ज़बर्ग ने करा था, पीटर एफ ड्रकर ने करा था, ठीक है। ये वाला थोड़ा कठिन क्वेश्चन है, मैं इसका डायरेक्ट आंसर आपको बता देता हूँ। देखिए मैस्लो की तो हिरार्की थ्योरी थी, हर्बर्ट सिमन की करेक्ट मेरे को याद नहीं है, हर्ज़बर्ग ने भी कुछ थ्योरीज निकाली थी, बट जो इसका करेक्ट, करेक्ट आंसर हो जाएगा कि किसने मैनेजमेंट के मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव से डेवलप करा था कॉन्सेप्ट, वो करा था आपने पीटर एफ ड्रकर ने, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा टेंथ वाले का वो हो जाएगा आपका डी, ध्यान रखिएगा आप, ठीक है, कि ऑब्जेक्टिव्स जो कॉन्सेप्ट है मैनेजमेंट का ऑब्जेक्टिव्स के थ्रू वो डेवलप करा था आपके पीटर एफ ड्रकर ने। इसके बाद इलेवंथ क्वेश्चन आ गया, which of the following thinkers believe that leaders are not born but also developed through proper training in human behaviour, ठीक है। किसने ये ब-, किसने ये थिंक करा था, ये बिलीव करा था कि जो लीडर पैदा नहीं होते बल्कि डेवलप करे जाते हैं एक प्रॉपर ट्रेनिंग के द्वारा ह्यूमन बिहेवियर में। मैरी पार्कर फॉलेट ने, एफ डब्ल्यू टेलर ने, सी के प्रहलाद ने या फिर पीटर एफ ड्रकर ने, ठीक है। तो देखिए पीटर एफ ड्रकर ने तो आपने क्या पढ़ा था, concept management by objectives develop करा था, तो पीटर एफ ड्रकर तो बाहर हो गया क्वेश्चन से, ठीक है। एफ डब्ल्यू टेलर आपने पढ़ा था कि एफ डब्ल्यू टेलर ने क्या निकाली थी, साइंटिफिक मैनेजमेंट्स निकाले थे, तो वो भी बाहर हो गया। सी के प्रहलाद ने, सी के प्रहलाद ने इंडियन थ्योरी करी थी, इनकी एक्सेप्टेड नहीं हुई थी, तो ठीक है। एक ऑप्शन आपके पास क्या बता, मैरी पार्कर फॉलेट ने बोला था कि लीडर्स बॉर्न नहीं होते, लीडर्स को बनाया जाता है एक प्रॉपर ट्रेनिंग के द्वारा उनके ह्यूमन बिहेवियर में लाके, ठीक है। तो इलेवंथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है। ट्वेल्थ क्वेश्चन पे आ जाता है। ट्वेल्थ क्वेश्चन में पूछा गया है the concept of job enrichment is a contribution by, कि जॉब एनरिचमेंट जो कॉन्सेप्ट था कंट्रीब्यूशन वो किसने करा था, फ्रेडरिक हर्ज़बर्ग ने, एफ डब्ल्यू टेलर ने, सी के प्रहलाद ने या पीटर एफ ड्रकर ने, ठीक है। तो पीटर एफ ड्रकर का आपने ऊपर भी पढ़ लिया कि इसने क्या इसने क्या बोला था कि लीडर्स बनाए नहीं जाते, पैदा नहीं होते, मतलब बनाए जाते हैं, ठीक है। आपने सी के प्रहलाद का भी मैंने आपको बता दिया, एफ डब्ल्यू टेलर का आपको पता है कि साइंटिफिक वो मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स दिए थे। तो ऑप्शन क्या बचा आपके पास में, फ्रेडरिक हर्ज़बर्ग ने कॉन्सेप्ट दिया था जॉब एनरिचमेंट का, जो कॉन्सेप्ट का कंसेप्ट कंट्रीब्यूशन था वो किसने दिया था, आपके फ्रेडरिक हर्ज़बर्ग ने दिया था, ठीक है। आपको इसको याद करना है अगर बाई चांस तो एक चार्ट बना लीजिएगा पेपर में कि किसने क्या क्या बोला था, ठीक है। यहाँ पर वाक्य लिख लेना, मतलब वाक्य बोल रहा हूँ, यहाँ पे स्टेटमेंट्स लिख लेना उनके कि क्या क्या चीज़ दी थी, यहाँ पे उनके राइटर्स लिख लेना, क्योंकि अलग-अलग राइटर्स ने अलग-अलग चीज़ें बोली गई हैं हो मैनेजमेंट के अंदर, तो ऐसे आपको याद हो जाएगा कि अलग-अलग चीज़ें में नहीं भागना पड़ेगा। आपने एक जगह जैसे जो मैंने क्वेश्चंस बताए हैं काफ़ी सारी इन क्वेश्चन में ही लिखी हुई हैं कि किस किस ने क्या क्या दिया है, जॉब एनरिचमेंट कॉन्सेप्ट किसने दिया है, किसने बोला था कि लीडर्स पैदा नहीं होते उन्हें बनाया जाता है, ठीक है। ये ऐसे ऐसे करके जो स्टेटमेंट्स हैं ये मेयर स्टेटमेंट्स तरह से एक तरह से ये, तो आपने ये लिख लेना है एक जगह पे और दूसरी जगह पे इसका नाम लिख लेना है, ओके। थर्टीन वाला क्वेश्चन आपका आ जाता है, a statement showing that minimum acceptable qualities of the person to be placed on a job is termed as, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन का आपने आंसर बताना है कि जॉब एनालिसिस के अंडर होता है, जॉब डिस्क्रिप्शन होता है, जॉब स्पेसिफिकेशन होता है या स्टाफिंग होता है, ठीक है। इसमें देख क्वेश्चन दोबारा पढ़ लेगा, एक स्टेटमेंट जो शो कर रहा है minimum acceptable qualities of the person जो कि प्लेस करी जाएँगी एक जॉब के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो वो उस इन, इन चारों में से क्या प्रोसेस रहेगा वो थर्टीन का आंसर आपने मुझे करेक्ट बताना है, ठीक है। देखो एक स्टेटमेंट जिसमें मिनिमम एक्सेप्टेबल क्वालिटीज़ एक पर्सन की प्लेस करी जाती है जो एक जॉब के दौरान। देखो जॉब एनालिसिस का मतलब क्या होगा, आप जॉब के दौरान क्या एनालाइज कर रहे हैं, तो ये तो क्वेश्चन से बाहर हो गया। जॉब डिस्क्रिप्शन का मतलब क्या हुआ कि जॉब की मतलब कि जॉब का डिस्क्रिप्शन में आपको दे रखा है कि सारी डिटेल्स दे रखी हैं कि आपने ये ये बताना है सारी की सारी चीज़ें, ठीक है। स्टाफिंग तो अलग प्रोसेस हो गया, तो करेक्ट ऑप्शन जो इसका हो जाएगा वो जॉब स्पेसिफिकेशन हो जाएगा। जॉब स्पेसिफिकेशन के अंदर आप ये सारी सारी चीज़ें बताते हैं कि क्या क्या क्वालिटीज़ चाहिए, इस, इसके अंदर ये क्वालिटीज़ होनी चाहिए, इसके अंदर ये फिगर्स होनी चाहिए, आपने ये डिग्री करनी होनी चाहिए, सारी स्पेसिफिक टर्म्स उसके अंदर बताई रहती हैं। वो किसके अंदर होता है, जॉब स्पेसिफिकेशन के अंदर आपने ध्यान रखना है, ठीक है। तो जो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका वो हो जाएगा आपका थर्टीन का सी, क्योंकि यार इसमें काफ़ी सारी चीज़ें ना थ्योरी से रिलेटेड है। मैंने आपको बोला कि वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, देखिए फोर्टीन मिनट का अभी हो चुका है वीडियो ना, तो उसमें सारी चीज़ें नहीं बता सकता, तो आपने ध्यान रखना है। जैसा मैंने आपको बोला एक पेपर नोट कर लेना, पेपर के और दूसरी जगह पे एक राइटर्स के नाम लिख लेना है और एक जगह स्टेटमेंट्स लिख लेना है। स्टेटमेंट्स लिख के आपने ये देख उसके आगे राइटर का नाम लिख लेना है ताकि आपको याद रहे, ठीक है। थर्टीन क्वेश्चन हो गया हमारा। फोर्टीन वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। फोर्टीन क्वेश्चन में क्या बोला गया, the process of searching for prospective employees and stimulating them to apply for the job is called a selection, training, recruitment या फिर इंडक्शन, ठीक है। कि जिसमें हम प्रोस्पेक्टिव एम्प्लॉयज सर्च कर रहे हैं और उन्हें स्टिमुलेट कर रहे हैं कि वो अप्लाई करें जॉब के लिए, कि उन्हें मतलब कि एक तरह से प्रेरित कर रहे हैं कि वो अप्लाई करें हमारे जॉब के लिए। हमें चाहिए सर्च भी करना है और उनको स्टिमुलेट कर रहे हैं कि भाई आप अप्लाई करो हमारी जॉब के लिए, ठीक है। तो इसको, इसी चीज़ को बोला जाता है रिक्रूटमेंट। सिलेक्शन एक प्रोसेस है, रिक्रूटमेंट आपका ट्रेनिंग है। ट्रेनिंग तो जो, मतलब दो तरीके होती है, ऑफ द जॉब ट्रेनिंग और ऑन द जॉब ट्रेनिंग, ठीक है। इंडक्शन सो क्वेश्चन इस वाले आंसर से बाहर हो जाता है, तो आपने ट्रेनिंग भी आपका ध्यान रखना। तो दो ऑप्शन के बीच में आप कंफ्यूज होंगे, सिलेक्शन और recruitment. Selection select selected pool pool of candidate में से कोई जो पर्सन सेलेक्ट करा जाता है, सिलेक्शन वाला प्रोसेस हो जाता है एक तरह का। तो रिक्रूटमेंट में क्या होता है, रिक्रूटमेंट बोलते हैं उस प्रोसेस को जिसमें हम प्रोस्पेक्टिव एम्प्लॉयज़ को सर्च कर रहे होते हैं और उनको क्या स्टिमुलेट कर रहे होते हैं कि भाई आप हमारी जॉब के लिए अप्लाई करो, ठीक है, कि इतनी सारी जॉब्स हैं, आपका फ़ायदा होगा ऐसे करके जो कंपनी वगैरह एडवर्टाइजमेंट कर रही होती है, ठीक है। तो उसी चीज़ को बोलते हैं रिक्रूटमेंट, बोला जाता है उसको रिक्रूटमेंट, ठीक है। ये आपके और स्टाफिंग वाले चैप्टर में है, आप स्टाफिंग वाला चैप्टर पढ़ेंगे तो स्टाफिंग चैप्टर में आपको रिक्रूटमेंट का प्रोसेस भी मिल जाएगा, सिलेक्शन का भी प्रोसेस मिल जाएगा आपको, ठीक है। और स्टाफिंग का प्रोसेस तो उसमें नॉर्मल सी बात है मिल ही जाएगा। पंद्रहवा जो क्वेश्चन है आपका, फिफ्टीन क्वेश्चन में ये बोला गया है, which of the following is considered as a negative function of traditional management, कि क्या नेगेटिव फंक्शन है ट्रेडिशनल मैनेजमेंट का, सिलेक्शन, रिक्रूटमेंट, ट्रेनिंग या फिर प्लेसमेंट, ठीक है। ये तो काफ़ी ईजी क्वेश्चन है। जो नेगेटिव फंक्शन है ट्रेडिशनल मैनेजमेंट का वो सिलेक्शन है, कि सिलेक्शन एक नेगेटिव फंक्शन था ट्रेडिशनल मैनेजमेंट का, ठीक है, क्योंकि रिक्रूटमेंट नहीं होती थी पहले, सिर्फ सिलेक्शन कर देते थे अपने बेसिस पे कि ये इस बंदे को सिलेक्ट कर लो, चाहे उसमें क्वालिटीज़ हो या ना हो, ठीक है, थोड़ा सोर्स वगैरह एक तरह से आप वो बोल लीजिए, ठीक है। तो ये ट्रेडिशनल मैनेजमेंट का पुराना ट्रेडिशनल जो पुरानी मैनेजमेंट थी जलती थी, तो उसमें ये वाला नेगेटिव फंक्शन की तरह क्या करा गया, ट्रीट करा गया है, कंसिडर करा गया है। इसके बाद सिक्सटीन क्वेश्चन आ गया, all levels of management between the supervisory level and the top level of the organization are termed as middle manager, first, first line manager, supervisor या फोरमैन। क्वेश्चन दोबारा से पढ़ लेंगे, all levels of management between the supervisory level and the top level, ठीक है, सुपरवाइजरी लेवल और टॉप लेवल के बीच में ऑर्गेनाइजेशन में किसे रखा जाता है, मिडल मैनेजर को, फर्स्ट लाइन मैनेजर को, सुपरवाइजर्स को या फोरमैन को, ठीक है। तो ध्यान रखना इन मिडल मैनेजर्स बोलते हैं इसमें कि क्या नाम है, जो सुपरवाइजर और टॉप लेवल के बीच में आता है उसमें मिडल मैनेजर्स आ जाते हैं आपके, ठीक है। फर्स्ट लाइन मैनेजर्स नहीं होते, सुपरवाइजर तो नीचे हो गया उससे, फोरमैन भी उसके नीचे हो गया। तो नॉर्मल सी बात है, जो आंसर हो जाएगा आपका करेक्ट वो आपका क्या हो जाएगा, सिक्सटीन्थ वाले का आपका मिडल मैनेजर्स आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। सेवनटीन क्वेश्चन पे आते हैं, which is the process of getting activities completed efficiently and effectively with and through the other people. इसको क्या बोलते हैं, देखिए मैनेजमेंट की ये प्रॉपर डेफिनेशन है कि मैनेजमेंट एक ऐसी कला है जिसके द्वारा हम काम करवाते हैं दूसरे से या फिर काम लेते हैं दूसरे से इफेक्टिवली और एफिशिएंटली। इफेक्टिवली मतलब with in the time, efficiently मतलब proper utilization of resources, optimum utilization of resources, ठीक है। तो ये जो सेवनटीन का है ये डेफिनेशन है आपकी मैनेजमेंट की। तो सेवनटीन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी।
इसके बाद जो एटीनवा क्वेश्चन है wasting resources is considered to be an example of efficiency effectiveness inefficiency या फिर इनफेक्टिवनेस एटीन का बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है? इसमें क्या बोला गया है? Wasting resources is considered to be an example of ठीक है? ये नहीं बोला गया कि वेस्टिंग रिसोर्सेज किसके अंदर में आता है। वेस्टिंग रिसोर्सेज कंसीडर्ड करा जाता है किसके एग्ज़ाम्पल में, ठीक है? तो नॉर्मल सी बात है, उसे इनएफिशिएंसी बोला जाता है, क्योंकि एफिशिएंसी क्या होगा? ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ़ रिसोर्सेज और क्या नाम है? वेस्टिंग रिसोर्सेज जो उसका हो जाएगा वो डबल वो उसका अपोजिट हो जाएगा, ठीक है? इफेक्टिवनेस भी नहीं होगा इनएफिशिएंसी इसका हो जाएगा, ठीक है? करेक्ट आंसर तो 18 वाले का करेक्ट आंसर क्या है? इनएफिशिएंसी क्योंकि ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन रिसोर्सेज का बहुत अच्छे मतलब कि बिल्कुल एंड यूज़ कर लिया हमने, उसको एफिशिएंसी बोल देते हैं। और इसमें क्या बोला है? वेस्टिंग रिसोर्सेज कर रहे हैं तो उसको क्या बोलते हैं? इनएफिशिएंसी बोला जाता है, आपने ध्यान रखना है, ठीक है? एटीन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी आंसर हो जाएगा आपका। इसके बाद आपका जो नाइनटीन क्वेश्चन है effectiveness is a synonym with cost minimization resource control goal attainment या फिर एफिशिएंसी इफेक्टिवनेस पूछा गया है, ठीक है? इफेक्टिवनेस किसका सिनोनिम है, आपने ये ध्यान रखना है। अफेक्टिव सिनोनिम है आपका गोल अटेनमेंट कि गोल कैसे अटेन कर पाएँगे, ठीक है? कॉस्ट मिनिमाइजेशन नहीं है रिसोर्स कंट्रोल भी नहीं है एफिशिएंसी आपने ऊपर पढ़ लिया एफिशिएंसी का सिनोनिम नहीं है इफेक्टिवनेस दोनों में इंग्लिश में अगर आपने ग्रामेटिकल पढ़ रखा होगा, दोनों में काफ़ी ज़मीन आसमान का अंतर है, ठीक है? तो जो करेक्ट आंसर हो जाएगा नाइनटीन का, वो हो जाएगा आपका गोल अटेनमेंट आपने ध्यान रखना है। नाइनटीन का करेक्ट जो आंसर है वो है सी गोल अटेनमेंट ठीक है? इसके बाद लास्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा इस वीडियो का एफिशिएंसी रिफर्स टू एफिशिएंसी क्या रिफर करती है? The relationship between input and output the additive relationship between cost and benefit the exponential nature of cost and output increasing output regardless of cost ठीक है? ट्वेंटी का जो होता है एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है? Relationship between input and output इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इफेक्टिवनेस में क्या होता है कि इनपुट का कैसे बेस्ट यूज़ करके हम आउटपुट ज़्यादा निकाल सकें। इफेक्टिवनेस का मतलब ये होता है। तो रिलेशनशिप ही बता रहा होता है आपका एफिशिएंसी किसके बीच में? इनपुट और आउटपुट के बीच में। ठीक है तो ट्वेंटी वाले का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका ए हो जाएगा the relationship between input and outputs ठीक है तो जो ट्वेंटी वाले का करेक्ट आंसर है वो ए है। ठीक है, यहाँ पर बीस को ट्वेंटी क्वेश्चन मैंने आपके मैनेजमेंट के क्वेश्चंस डिस्कशन कर दिए हैं यहाँ पर। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट और अपने दोस्तों के साथ में भी और शेयर कर देना वीडियो को। ठीक है, और क्या नाम है, आपको अगर हमारा फाइनेंशियल मैनेजमेंट और मैनेजमेंट अकाउंटिंग वाला बैच भी ज्वाइन करना है तो उसकी क्लासेस चल रही हैं रेगुलर चल रही हैं, ठीक है। एक पिछले कल के दिन नहीं डली थी, आज के दिन उसमें वीडियो डल जाएगी, ठीक है। मैनेजमेंट अकाउंटिंग की भी मैंने काफ़ी सारी उसमें मैनेजमेंट अकाउंटिंग की पीडीएफ दे दी है फॉर्मेट में, तो आपने अगर ज्वाइन करना है तो प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिएगा उसे, ठीक है। इस वीडियो के लिए इतना ही है, thank you.